पाकस्तान में आर्थिक संकट गहराता जा रहा है, महंगाई की वज़े से लोग सोने की खरीदारी कर रहे हैं, जिससे सोने के भाव आस्मान छूरे हैं, आपको बता दें कि पाकस्तान में 10 ग्राम सोने की कीमत रिकॉर्ड एक लाग साथ हजार पांक सो रुपए तक सोरी और अर्थ विवस्था को लेकार नए जोखिम सामने आने से निवेशकों के बीच में चिंताएं भी बढ़ गई हैं और सोने की मांग भी बढ़ी है फीट तक पानी भर गया जिससे लोगों को कई तरह की दिफ्कतों का सामना करना पड़ रहा है थाने पीने का समान दूद जो भी नैसेसरी चीज़े है वो लेके आ रहे हैं आनकि वहां सेना की कई टीमें लोगों को निकालने में जुटी हैं इसके अलावा पानी निकालने के लिए प्रशासन की तरफ से वहां पंप भी लगाए गए हैं लेकिन भरिशानी है कि बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही जिसकी वज़े से कॉलनियों के अंदर पानी का स्तर बढ़ता ही जा रहा है बताए गया कि जोधपूर में बीते 15 दिन में सबसे ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड की गी तीन दिनों के अंदर वहां करीब 10 इंच पानी बरस चुका और यही वज़े है कि बारिश बंद होने के बाद भी नियू रूपनगर के हालात बिगटते जा रहे हैं हर तरफ सिर्फ पानी ही पानी दिखाई दे रहा है हालकि सेना के जवान ना उसे घर घर जाकर लोगों को रेस्क्यू करने में जुटे हैं वही भारी बारिश की वज़े से परिशानियों में घरे लोगों ने प्रशासन पर जम कर अपनी बढ़ास निकाली सिर्फ न्यू रूपनगर ही नहीं बलकि शेहर की दरजनो कॉलनिया जलमगन है और वहां भी रेस्क्यू आपरेशन चला कर लोगों को निकाला जा रहा है इस बीच हिमाचर पदेश के कुल्लू में पहाड से आए कीचड के सहलाब ने लोगों की मुश्किलों को बढ़ा दिया भारी बारिश के बाद बादल फटने और जमीन खिसकने की वज़े से कई घर वहां बरबाद हो गए जबकि कुछ घरों के उपर मलबा जमा हो गया कुल्लू के चनाइगाड गाउं से तबाही का एक वीडियो सामने आया जिसमें पहाड से पानी के साथ मलबा तेजी से गाउं की तरफ बढ़ता दिखाई दिया पानी के तेज भाव के साथ हाया मलबा इतना ज़्यादा था कि देखते ही देखते वहां बने घरों की सूरत बदल गई चारों तरफ सिर्फ कीचड वाला मलबा ही पहला नजर आया पहाडों पर रुक रुक कर हो रही बारिश की वज़े से आये कीचड के सहलाब से कई घर बरबाद हो गए लैंड्सलाइट की आफ़त के बाद कुछ इलाकों में सड़कों पर इतना मलबा जमा हो गया कि लोगों का पैदल चलना भी मुश्किल हो गया लगातार हो रही बारिश और लैंड्सलाइट के बाद अलर्ट हुए प्रशासन ने चनाईगाट गाओं को खाली करवा लिया उदर उत्तराखंड के कई लाकों में पहाड खेसकने की घटनाओं ने लोगों की मुसीबतें बढ़ा दी पहाडों पर लगातार हो रही बारिश की वज़े से जगा जगा लैंड्सलाइट का खतरा बना हुआ है और कुछ जगों पर तो हालाद इस कदर बिगड़ चुके हैं कि पहाडों से लगातार बड़े बड़े पत्थर गिर रहे हैं कुछ इसी तरह की घटना चमोली में भी हुई वहां कर्ण प्रया के पास कुमाओं को जोडने वाली सडक पर पहाड का विशाल हिस्सा आगि रहा जिस वक्त पहाड खिसका वहां कुछ लोग मौजूद थे जिन्होंने इस घटना को अपने मुबाइल में कैद कर लिया वो वहां से गुजरी रहे थे कि तभी पहाड तूट कर नीचे गिर गया यह मंजर देखकर वो घबरा गए उन्होंने अपने पैर पीछे की तरफ खिंच लिये इस घटना के बाद वो रास्ता बंद हो गया और लोगों के वहां से आने जाने पर रोक लगा दी गई